13 October के यह है चाहती की अपडेट है कुछ इस प्रकार देखा जाएगा कि इशारदा जी की स्थिती बिगरती ही जाएंगी उन्हें बलड की जरूरत पड़ेगी और बलड डोनेट करेगा अर्मान और बन जाएगा प्रिशा के सामने उनका वेल विशर फिर देखा जाता है कि रूदर को पुलिस टेशन बुलाया जाता है और पूरी इंक्वाइरी होती है कि किस तरह यह घटना घटी वहाँ जाके पता चलता है कि जो ड्राइवर है उन्होंने तो गाड़ी के सामने पत्थर रखा था तो आखिर पत्थर हटाया किसने CCTV फुटेज कि वो एरिया गायब कर दिया जाता है जिसमें अन्वी वो पत्तर हटाती है और यह गायब करता है अर्मान वे अपना भेज बदल कर जाता है और CCTV फुटेज एरेस कर देता है अब क्या इस सच का कभी रूदरू और प्रिशा पता लगा पाएंगे वहीं दिखाया जाता है कि चाचा जी अर्मान को फोन करके इंफॉर्म करते हैं कि शायद 14 माँ अब बच नहीं पाएंगे उनकी स्थिती बहुत खराब है सान्य अर्मान चिंत हो जाता है कि उनकी बेटी अन्वी का फ्यूचर क्या रहेगा और अन्वी को दिखाया जाता है कि वह यह कबूल कर लेती है कि पत्थर आकिर उन्होंने ही अटाया था सारा अंश को मारने के लिए अब फूर्दर अब्रेट्स के लिए चैनल पे बने रहेगा सब्सक्राइब जरूर कीचेगा और कॉमेंट में मेंशन करेगा कि आपका फीवरिट पार्ट इस एपिसोट का क्या रहा थैंक यू